AZ Screen Recorder. Page 73.89. May 30th, 2024. List. Overview button. Page 73.89 G available. 0004. Window AZ Screen Recorder. Home button.
नमस्ते recording club, मैं Rc संदीप हाजिर हूँ आज the story of recording club part 307 लेकर के। और मुझे ये भी मालूम है कि कहानी में काफ़ी ज़्यादा गैप हो गया है और मतलब एक बार वही है कि जब गैप होता है तो गैप होता चला जाता है। ये लगभग पाँच मई से गैप होना शुरू हुआ था और वो अभी तक चल ही रहा है। फिर भी संकल्प तो है कि इस गैप की भरपाई करनी है। हमारे एक साथी हैं राजा राम जी, उन्होंने मैसेज में कहा कि यार संदीप भाई वो रोज़ आती है कहानी, वो ज़्यादा ठीक है। तो मैं भी यही चाहता हूँ कि रोज़ ही आए कहानी। और उन्होंने ये भी कहा कि वो पीछे लास्ट में जो तुम बताते हो वो भी ठीक लगता है। तो कुछ ना कुछ इसका रास्ता निकालते हैं, या तो भले ही कहानी पीछे चल रही है तो भी क्या हुआ, वो बताने का काम शुरू करें। तो बात मैंने आपको जब बताई थी पिछली कहानी में किस तरह से लोग अपने ही लोगों को चीट करते हैं। खैर ये बातें कोई नई नहीं है, आप सब भी जानते हैं, कई जगह ऐसा हो रहा है और यहाँ तक कि कुछ सुविधाएँ वगैरह भी कहीं से दिलवानी होती हैं, उसमें भी लोग सोचते हैं कि हम हमारे ही लोगों से कमीशन ले लें। आजकल कई केस ऐसे सामने आ रहे हैं कि लोग मोबाइल फ़ोन दिलवाने के नाम पर कि भैया सरकार से तो मिल रहा है फ्री में और आपका खर्चा लगेगा, डॉक्यूमेंटेशन लगेगा और ये होगा वो होगा, तो हज़ारों रुपए लिए जा रहे हैं। तो ये चीज़ें ठीक नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो शायद खुद को ही ठीक करनी होती हैं। तो बात चल रही थी दूसरी जोड़ी बनने की। मैंने आपको पहली जोड़ी के बारे में बताया, अरविंद और तृप्ति के बारे में। अब बात करते हैं हमारी दूसरी जोड़ी के बारे में। तो दूसरी जोड़ी में जो महिला हैं वो हमारे पहले ही कार्यक्रम में जुड़ गई थी, जो 29 जून 2020 को हुआ उसी में जुड़ गई थी, और वो मध्य प्रदेश से ही थी और मध्य प्रदेश से ही हमारे विनोद भाई आते हैं। तो इस महिला से और इनकी फैमिली से जो पहचान थी वो विनोद भाई की ही थी।
उनको लाने का श्रेय भी विनोद भाई को जाता है। दरअसल ये तीन बहनें हैं जो ब्लाइंड हैं। आप, मैं सिचुएशन इसलिए क्रिएट कर रहा हूँ ताकि किसी परिवार की आवश्यकता आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तीन बहनें हैं जो ब्लाइंड हैं और तीन में से जो सबसे बड़ी बहन है उनकी शादी हो चुकी थी, बाकी की दो बहनों की नहीं हुई थी, जबकि दोनों गवर्नमेंट जॉब में थी। और संयोगवश संयोगवश कहानी ये है कि ये जो दोनों बहनें हैं इनके विवाह में कहीं ना कहीं recording club का योगदान है। पहली में तो मतलब है ही, लेकिन दूसरी वाली में भी है ही। तो अपन पहले जो सबसे छोटी बहन है इन तीनों में से उसकी बात कर रहे हैं, और वो हमारे पहले ही कार्यक्रम में आ गई थी। लो विजन ऊपर से वो, और बैंक में जॉब करती हैं। यहाँ तक ठीक है सिचुएशन। अब जून की बात हो गई, उनतीस जून की, उसके बाद तो ठीक है जुलाई निकल गया, अगस्त निकल गया, और वही बात आती है घूम फिर करके समय की, कि उन दिनों तो भाई समय ही समय था, कोरोना काल चल रहा था। कई लोग ये सोचते हैं, कहते भी हैं कि आजकल सब ख़त्म कर लिया है या कम कर दिया है ये वो। तो एक एक सिचुएशन ये भी हमें नज़र में रखनी होगी कि वहाँ उस समय लोगों के पास भी टाइम था और हम लोगों के पास भी टाइम था। अभी मैनेज करने में थोड़ी सी दिक्कतें आ रही हैं, तो खैर कोई नहीं। सितंबर के महीने में एक शख्स जुड़ते हैं हमारे साथ, और वो भी एमपी से ही जुड़ते हैं, और वो भी लो विजन। और न जाने क्यों उनसे बात करके मुझे ये मन में फीलिंग आई ऐसी कि यार इस व्यक्ति की और उसकी जोड़ी जम सकती है। तो भाई अब मैं नाम बता देता हूँ इनकी उनकी के चक्कर में। मैं बात कर रहा हूँ जो लड़की है उनका नाम था कल्पना चौरे, और जो लड़का है उसका नाम है पुष्पराज श्रीवास्तव। दोनों ही लो विजन। पुष्पराज को सुनते हुए, अच्छा देखिए सब कुछ यहाँ पर सुन कर के ही करना था हम लोगों को, किसी के घर जाना, किसी को बुलाना, किसी से मिलना, ये तो संभव था नहीं। तो ये भी एक सं, संकट था कि शुरू से <clears throat> हमें ये बात सुन कर के ही पता लगानी थी कि व्यक्ति बाय नेचर कैसा हो सकता है। वैसे भी आप और हम जब किसी से भी बात करते हैं तो कुछ ना कुछ उसके बारे में धारणा बनाते ही हैं। अगर वो थोड़ा हमारे और करीब आ जाए तो और धारणा बनाते हैं, थोड़ी ज़्यादा बातचीत हो जाए तो फिर हम और अच्छे से समझने लगते हैं। कई चीज़ें ऐसी हैं जो हम कोशिश करते हैं कि वो निकाली जा सके। तो इसी तरीके से हम लोगों को भी यही संकट था कि भैया जो कुछ करना है सुन के करना है, ताकि किसी का जीवन खराब भी ना हो, किसी के ज़िंदगी का सवाल होता है ये। विनोद भाई को मैंने कहा, विनोद भाई कल्पना और पुष्पराज की जोड़ी जमाई जा सकती है। विनोद भाई ने कहा ठीक है संदीप भाई। मैंने नंबर लिया विनोद भाई से और कॉन्फ्रेंस पे दोनों की बात कराई। बात कराने के बाद में वही जो हमारा तरीका है कि पहली नज़र में अगर आप लोग दोनों एक दूसरे से सहमत हैं तो हम नंबर शेयर कर दें। और ये सितंबर 2020 की बात बता रहा हूँ आपको, नंबर मैंने शेयर कर दिया, दोनों की बातचीत शुरू हो गई। अब देखिए, जैसा कि मैंने आपको कहा तीन बहनें ब्लाइंड हैं, उस परिवार से विनोद भाई टच में रहे, तो हमारी फील्ड कोई इतनी बड़ी है नहीं कि चीज़ें छुप जाएं, चीज़ें पता ना चलें। अब इनके केस में क्या हुआ कि नवंबर आते आते ये तय हो गया, इन लोगों ने ये तय कर लिया कि हाँ भाई हम विवाह करेंगे नवंबर आते आते। और ये बात हमको भी इधर उधर से तो पता चल रही है, लेकिन डायरेक्ट उस फैमिली से हमें पता नहीं चल रही है। थोड़ा सा धक्का भी लगा, दुख भी हुआ कि यार ये ये क्या बात हुई। फिर जब पता लगाने की कोशिश की तो बात निकल करके आई कि हाँ बात तो सच है यार, सब कुछ हो रहा है, सही है। तो दोनों ने एक दूसरे को पसंद कर लिया, दोनों के घर वालों ने पसंद कर लिया, दोनों का फिर आपस में मिलना जुलना शुरू हो गया, जो भी है। और कुल मिलाकर के एक दूसरी जोड़ी इस तरह से बन गई। लेकिन कहानी इतनी नहीं है, कहानी तो पिछले कहानी से चलती आ रही है ना कि किस तरह से लोग भुला दिए जाते हैं या लोग भूल जाते हैं। सारी कहानी यही है, सारा खेल यही है। तो दिमाग में ये रखिए आप। इधर भाई मैं विनोद जी को कहता रहा बार बार, विनोद भाई इनको लेकर के आओ यार। अच्छा उस समय क्या था, विवाह परिचय सम्मेलन हम लोगों ने ऑनलाइन करना शुरू कर दिया था, तो मैंने बताया था आपको, यूट्यूब पर लाइव करने लग गए थे और जो भी जोड़ी बनती थी उसको हम उस प्रोग्राम में भी लेकर के आते थे ताकि लोग सीधे सवाल जवाब कर सकें। और अपनी परिस्थितियों में कुछ ना कुछ अगर कर सकते हैं तो वो कर सकें। भाई साहब इधर विनोद जी ने जो भी है कोशिश की थोड़ी बहुत, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। और ज़्यादा मुश्किल होता है किसी लड़की को लेकर के आना प्रोग्राम में। आज भी मैं यही कह रहा हूँ इस कार्यक्रम के माध्यम से, आप लोग अगर सुन रहे हैं तो आप कांटेक्ट करिए recording club से, हम आपकी प्राइवेसी का पूरा ध्यान रखेंगे। अगर आप नहीं चाहते हैं तो हम यूट्यूब पर भी नहीं लेके आएंगे, आपका नाम तक नहीं बताएंगे। तो आप लोग अगर चाहें तो जुड़िए हमारे साथ। खैर, तो बात ये होती है कि नवंबर का प्रोग्राम हमारा हो गया। नवंबर में जो ऑनलाइन हमने प्रोग्राम किया था वो हो गया, शायद 22 नवंबर को हमने किया होगा ऑनलाइन। और हमारी पूरी कोशिश थी कि भैया अक्टूबर में उनको ले आए, अरविंद और तृप्ति को, नवंबर में इनको ले आए, थोड़ा सा मोमेंटम बना रहता है जी। लेकिन साहब कुछ हुआ नहीं। फिर मैंने एक दिन फिर वही बात, मेरे थोड़ा ऐसे ही मतलब मूड हो रहा था या पता नहीं क्या था, मैंने विनोद भाई को कहा तुम रहने दो यार, अब मेरे को ही कुछ करना पड़ेगा। अब संयोगवश कुछ ऐसी कहानी बनी कि दिसंबर के परिचय सम्मेलन में विनोद भाई जुड़ नहीं पाए या समय नहीं निकाल पाए या कुछ घूमने शायद चले गए थे, या अपनी घूमने तो खैर जाना क्या था ही नहीं ना उन दिनों, मतलब कुछ ना कुछ था उनके साथ। इधर मैंने पूरा दम लगा दिया, मैंने कहा कि चाहे जो भी हो अब इनको मतलब एक नाक का सवाल बना लिया मैंने कि दिसंबर वाले प्रोग्राम में इनको लेकर के आना है, लेकर के आना है, लेकर के आना है। ठीक है, मैंने दिमाग लगाया, मैंने कहा अब क्या करें अपन, कल्पना से तो डायरेक्ट बात करेंगे नहीं। मैंने पुष्पराज को तैयार करना शुरू किया। पहले तो उसको इधर उधर से पूछा, उसको थोड़ा कहा भी कि भाई तुम लोग क्या है बता नहीं रहे हो ये वो। तो उसने कहा अरे सर वो आप जानते हैं थोड़ा सा लड़कियों को दिक्कत रहती है ये वो। मैंने कहा तो फिर ब-, बताना तो चाहिए ना कि भैया अगर तुम लोग तैयार हो गए हो तो। और मैंने कहा तुम तो बहुत भाग्यशाली हो यार, पहली ही मीट में आए और तुम्हारा काम हो गया, एक से दूसरी मीट में नहीं आना पड़ा तुम्हें, और वो भी तुम्हारी मर्ज़ी के मुताबिक जैसा तुम चाहते थे, या वो लड़की भी जैसा चाहती थी, दोनों को मतलब बिल्कुल परफेक्ट पार्टनर मिल गया एक दूसरे का। अब आप सोचिए कहाँ पुष्पराज आप जान पाते कल्पना चोरे को। ये सारी बातें जो भी मैं कह सकता था मैंने उसको कही। तो पुष्पराज ने भी माना अपनी गलती को। मैंने कहा फिर अब एक काम करना है आपको, इस इस तारीख को हमारा प्रोग्राम है और उसमें आपको लेकर के आना है कल्पना को, और आपको ख़ुद को जुड़ना है।
तो पुष्पराज ने कहा ठीक है सर, मैं तो पूरी कोशिश करूँगा, शायद सत्ताईस दिसंबर को था वो प्रोग्राम, तो मैं तो पूरी कोशिश करूँगा सर, अब वो जुड़े नहीं जुड़े पता नहीं। मैंने कहा जो भी है आना है बस। तो हुआ ये कि प्रोग्राम आते आते मुझे ये समझ में आ गया कि भैया कोई आने वाला है नहीं। फिर मैंने एक दिन पुष्पराज को कहा, मैंने कहा तुम कॉन्फ्रेंस पे बात कराओ मेरी कल्पना से, मतलब पूरा लगा हुआ हूँ मैं कि कैसे भी करके इनको लेकर के आना। और फिर एक नाक का सवाल बना दिया, मैंने कहा विनोद जी भी इस मामले में हार गए हैं, कुछ नहीं कर पा रहे। तो एक होता भी है ना थोड़ा सा, जैसे हम जिसको जानते हैं या आपस में बचपन से अगर रिलेशन रहता है तो थोड़ा सा एक हिचकिचाहट भी होती है। तो वही विनोद भाई के साथ भी था कि यार अब मैं इन लोगों को जानता हूँ, ज़्यादा फोर्स भी नहीं कर सकता, लेकिन मेरे लिए तो अनजान थे ना, मेरे को क्या फ़र्क पड़ना था, तो मैं तो फोर्स कर सकता था। तो फिर मैंने वो सारा अपने हाथ में, इधर मैंने विनोद भाई को कुछ नहीं कहा, विनोद भाई को भी नहीं पता था कि ये लोग आ रहे हैं। हालांकि कायदे से देखा जाए नैतिकता के आधार पर इन लोगों को खुद ही विनोद भाई को बताना चाहिए था कि विनोद सर, संदीप सर हमको प्रेशराइज कर रहे हैं और हमको प्रोग्राम में जाना है, तो हम चाहते हैं कि आप भी उस समय रहें, या कुछ इस तरह से होना चाहिए था कि कि विनोद जी, आ, जी जी जिया जी जो भी बोलते हैं वो, कि आप जिस प्रोग्राम में रहें उसी में हम आएँ, लेकिन नहीं, इन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। खैर मैंने कल्पना को फिर दो चार बातें उसको भी सुनाई और मैंने कहा ये क्या तरीका है भाई, मतलब जिस अंदाज में मैं कह सकता था उस अंदाज में मैंने उसको कह दिया। अच्छा, मैंने आश्वस्त भी किया, मैंने कहा देखो कल्पना, आप लोग नहीं चाहेंगे तो हम आपको आ, कुछ ऐसा उल्टा सीधा सवाल नहीं पूछेंगे, चिंता ना करें, बस केवल हम इतना चाहते हैं आप लोग आएँ और इतना सा बता दें कि हाँ भाई हमारी जोड़ी बन गई है, recording club के थ्रू बन गई है और recording club के थ्रू ही हमारी मुलाकात हुई थी, इसमें क्या दिक्कत है और इसमें गलत क्या है, तुम तो जीवन में कभी नहीं जान पाते। वही बातें जो मैंने पुष्पराज को कही थी, उसको भी समझ में आई कि ये भाई, भाई, भाई जो है मानने वाला तो है नहीं। फिर आखिरकार उस प्रोग्राम में दिसंबर वाले में उसके आसपास शायद मेरी बात हुई विनोद भाई से और मैंने कहा विनोद जी कि वो लोग आ रहे हैं। विनोद भाई को गुस्सा है, कैसे, मैं तो इतनी कोशिश की ये वो। मैंने कहा आप जो भी हो, अब आपने कोशिश कर ली, लेकिन फाइनली वो लोग आ रहे हैं। तो वो आए प्रोग्राम में और वही जो उनको आश्वासन दिया था कि हमको तो सिर्फ इतनी बात करनी है कि हाँ भाई आप लोग मिल चुके हैं recording club के थ्रू, बाकी कुछ नहीं करना। तो उनको फिर वो जैसा कहा था वैसा ही दोनों ने अपनी अपनी बात रखी और फिर हमने उनको रवाना कर दिया। लेकिन इनको लाना बड़ा मुश्किल काम था।
Two zero two four zero five three one underscore page 73.89 G available. 1520 out of list. Home button.
ये हमारी दूसरी जोड़ी की कहानी थी। अब कहानी आगे, अब टाइम थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है, तो आखिरकार इनके विवाह की क्या कुछ कहानी रही वो बताऊंगा मैं आपको। ये तक, यहाँ तक तो मैंने बता दिया, लेकिन अगले प्रोग्राम में बताऊंगा कि इनकी शादी को लेकर के क्या कुछ रहा और आखिरकार जो झटका दिया इस परिवार ने वो तो शादी में ही दिया। Recording club, आप इतना तो समझ ही गए होंगे कि क्या इन्होंने recording club को याद करना उचित समझा होगा या नहीं समझा होगा। खैर, मिलते हैं फिर।
Record. Selected. 22 Record. Button.